नमस्कार दोस्तों PSSM BLESSINGS परिवार से मैं मिशा गुप्ता, पुस्तक Rukmani Aur Kaalchakra Ka Pher के अध्याय 10 ऑडियो 27 में कहानी आगे बढ़ाती हूँ। प्रदर्शन की संध्या और मेरे पैर के ठीक होने को कई सप्ताह बीत गए थे और इससे भी अधिक समय हो गया था जब मैंने अंतिम बार अम्बा को देखा था। मैं उनकी अनुपस्थिति को उत्सुकता से अनुभव करने ही लगी थी कि एक सुबह वह और काशनी मेरे कमरे के द्वार पर प्रकट हुए। मैं उन्हें देखकर इतनी खुश थी कि मैं उनके असामान्य रूप से उदास व्यवहार पर ध्यान नहीं दे पाई। आओ, हम वाटिका में चलें, मैंने कहा और अपना हाथ उनके हाथ में रखा। अब मेरे लिए बिना लंगड़ाए चलना इतना स्वाभाविक था कि मैंने उनसे कुछ भी नहीं कहने का निर्णय किया। मैं सोच रही थी कि उन्हें ध्यान देने में कितना समय लगेगा। हमारे निवास में इतनी सारी महिलाएँ अपनी कठिनाइयों में व्यस्त थीं कि केवल कुछ लोगों ने मेरे ठीक हो चुके पैर पर ध्यान दिया था। जैसे ही हम दालान से बाहर वाटिका में गए, अम्बा का ध्यान हमारे बच्चों पर केंद्रित था, न कि मेरे कदमों की सहजता पर। वह अचानक रुक गई और विस्मय में बोली, सुजाता, अब लंगड़ाती नहीं हो, क्या हुआ? अंततः आपने गौर किया, माता ने मुझे ठीक कर दिया। कैसे? बस ऐसे ही अम्बा, जब से मैंने आपको अंतिम बार देखा था तब से अब तक बहुत कुछ हो चुका है। मुझे लगभग ऐसा लगता है कि मैं एक अलग व्यक्ति हूँ। चलो बैठने के लिए एक जगह ढूंढते हैं और तुम मुझे सब कुछ बताना। जब मैंने बात की प्रदर्शन से पहले और उसके दौरान मैं किस दौर से गुजर रही थी, मैंने तब भी उनकी मनोदशा पर अधिक ध्यान नहीं दिया। जब मैंने उन्हें बताया कि मैंने अर्जुन के सामने प्रदर्शन किया तो वह मुस्कुराई और बोली, इसके और तुम्हारे पैर को ठीक करने के अतिरिक्त माता तुम्हें और क्या उपहार दे सकती थी? अम्बा, असली उपहार यह था कि मैं अपना बदला लेने में सक्षम थी और इतनी घृणा जो मेरे अंदर थी उसे मुक्त कर पाई। तो तुम वास्तव में उससे अब और घृणा नहीं करती हो? वह आदमी जिसने तुम्हें अपने कब्जे में लेने का प्रयास किया था और जो उद्धव की मृत्यु के लिए उत्तरदायी था।
मैं उसे क्षमा नहीं कर सकती, परंतु मुझे वह क्रोध अनुभव नहीं होता है जो मैंने पहले किया था। मुझे लगता है कि उस पर किसी शैतानी शक्ति का साया है। मेरी माँ ने भी यही सोचा था। उद्धव ने एक बार मुझसे कहा था कि उसने उसे दयनीय पाया और अब मैं समझती हूँ कि उसका क्या उद्देश्य है। कदाचित महिषासुर महेंद्र के हृदय में उतर गया है, इसलिए वह इतना क्रूर है। उन्होंने हाँ में सिर हिलाया। मैं समझती हूँ, महिषासुर हर वो हानिकारक विचार है, हर कार्य है जो दूसरों और स्वयं को कष्ट देता है। क्या हम सभी को महिषासुर का कभी न कभी किसी न किसी रूप में सामना नहीं करना पड़ा है? किस व्यक्ति के जीवन में ऐसी लड़ाई नहीं होती है? क्या हम सभी अपने भीतर की दुर्गा माँ को जगाने के लिए नहीं बुलाए गए हैं? तुम भाग्यशाली हो कि तुम ऐसा कर पाई। तुमने और मैंने दोनों ने ऐसी कठिनाइयाँ झेली हैं अम्बा, परंतु मुझे आशा है कि हमारे बच्चों को अपने जीवन में ऐसी किसी भी चीज़ का सामना नहीं करना पड़ेगा। परंतु मैं डरी हुई हूँ। ईशान बिना पिता के बड़ा हो रहा है। वह मुझसे पूछने लगा है कि उसके पिताजी कहाँ हैं। ईशान के पास माता है, उसे बस उनकी आवश्यकता है और काशनी की मैं हर कीमत पर रक्षा करूंगी। उन्होंने धीरे से उत्तर दिया। उन्होंने फिर विषय बदल दिया। अंजलि ने आज सुबह मुझे यहाँ बुलाया। उसने कहा कि माता आज महिलाओं से मिलने आएंगी और वे जानती थीं कि उन्हें देखकर मेरा उत्साह बढ़ जाएगा। अंजलि हमेशा मेरे लिए विशेष रूप से विचारशील रही हैं। मैं कभी नहीं समझ पाई कि उसने इतनी चिंता दिखाने के लिए अपने रास्ते से हटकर क्यों काम किया। यह कहकर वह बच्चों के पास गई और उनसे बातें करने लगी। मैं उनके पीछे पीछे वहां तक गई जहां वे थोड़ी दूर पर खेल रहे थे। कुछ समय बाद हमने महिलाओं को एक एक करके इमारत से बाहर निकलते और कमल के सरोवर के आसपास इकट्ठा होते देखा। यह संकेत था कि माता जल्दी ही आएंगी। सुमति आई और अपने पास उपस्थित कुछ बच्चों को बुलाया ताकि हम बिना विचलित हुए अपना ध्यान माता के शब्दों पर केंद्रित कर सकें। अम्बा और मैं समूह में सम्मिलित हो गए और उन कुछ लोगों की बातचीत को अनसुना किए बिना नहीं रह सके जो हाल ही में महिला निवास में आई थीं। एक महिला ने कहा कि उसे आशा थी कि रुक्मणी देवी वृंदावन में श्री कृष्ण के बचपन की कुछ कहानियां सुनाएंगी।
एक अन्य महिला ने उसे चुप करा दिया और उससे कहा कि उनके लिए अपने विवाह से पहले के समय के बारे में बात करना उचित नहीं था, जो कि श्री कृष्ण और राधा के बीच के प्रेम का समय जाना जाता है। अम्बा और मैंने एक दूसरे को देखा और मुस्कुराए। वे हमारी माता को कितना कम समझती थीं। जल्द ही माता और अंजलि प्रकट हुए और धीमी आवाज़ बंद हो गई। समूह में सन्नाटा छा गया। कुछ देर शांत रहने के बाद माता ने नई महिलाओं का अभिवादन करना शुरू किया और यह पूछने के बाद कि क्या उनकी आवश्यकताओं का ध्यान रखा जा रहा है, वह कमल के सरोवर के किनारे बड़े शिलाखंड पर बैठ गई और मुस्कुराते हुए हमें प्रेम से देखती रही। मैं अपने आप को रोक ना सकी। मैं उठी और उनके पास झुककर अपने माथे को उनके चरणों में लगाकर मैं फुसफुसाई, धन्यवाद माता, उस रात आपने जो किया उसके लिए और जो कुछ भी आपने किया है उस सब के लिए। प्रदर्शन की संध्या के बाद मैंने उन्हें नहीं देखा था और अपनी कृतज्ञता व्यक्त करने का अवसर नहीं मिला था। मुझे उठाने में सहायता करते हुए उन्होंने मेरे नेत्रों में देखा और कहा, सुजाता, मुझे धन्यवाद देने की कोई आवश्यकता नहीं है। मुझे यह जानकर प्रसन्नता हुई कि तुमने अपने भीतर के दानव पर विजय प्राप्त कर ली है। मैंने सिर हिलाया और फिर जल्दी से अपने स्थान पर लौट आई। दूसरों के साथ उनके शुरू होने की प्रतीक्षा करने लगी। कई क्षण तक माता चुपचाप वहीं बैठी रहीं और इधर-उधर देखती रहीं। अंत में उन्होंने कहा, मुझे लगता है कि आप में से कुछ लोग राधा के साथ मेरी भेंट के बारे में सुनना चाहेंगे। अंजलि ने आश्चर्य से पूछा, आप उनसे मिली हैं? मैंने यह कहानी कभी नहीं सुनी। कई कहानियाँ हैं जो तुमने अभी तक नहीं सुनी है अंजलि। माता ने आँखें बंद की और कुछ क्षण ध्यान में बैठ गईं। फिर हमने उनकी धीमी आवाज़ सुनी, राधा, राधा। नाम दोहराते हुए मानो उस नाम को सहला रही हूँ। माता ने अपने नेत्र खोलकर सरलता से उत्तर दिया, वह मुझे अच्छी तरह से जानती हैं। हमने माता के शुरू होने की प्रतीक्षा की, परंतु वह बस चुपचाप बैठी रहीं। उन्हें उसकी उपस्थिति याद आ रही थी जो उनकी बहुत प्रिय थी। कई और लंबे क्षणों के बाद वह शुरू हुई। मैं अपने विवाह से पहले राधा से पहली बार मिली थी।
आप में से कुछ को वह कहानी याद होगी जो मैंने कृष्ण से उस महल के पीछे वन में मिलने की कही थी, जहाँ मैं बचपन में रहती थी। पहले हम साथ खेलते थे, वह बहुत शरारती थे और मुझसे छिप जाते थे, परंतु मैंने उन्हें हमेशा ढूंढ निकाला। हमने तरह तरह के खेल खेले, परंतु धीरे धीरे जैसे जैसे मेरे पिछले जन्म की यादें मेरे पास लौटी और मैंने लंबे समय तक ध्यान का अभ्यास करना शुरू किया, सब कुछ बदल गया। मैं अब उनसे वन में नहीं मिलती थी, परंतु उनके साथ ध्यान में यात्रा करती थी। मेरे जीवन में उस समय मेरे भाई ने मुझे महल से बाहर जाने से रोकने का प्रयास करने के लिए मुझे अपने कमरे तक ही सीमित करना शुरू कर दिया था। उसने जो कुछ भी किया, वह मुझे रोक नहीं सका। मुझे हमेशा उसकी चौकस दृष्टि से बचना और अपनी इच्छा पर यात्रा करने का एक रास्ता मिल गया था, परंतु वह दूसरी कहानी है। दोस्तों, रुक्मणी माता और राधा जी की अद्भुत भेंट के बारे में जानेंगे अगली कड़ी में। धन्यवाद।